उत्तर पूर्वी दिल्ली थाना खजूरी खास के अंतर्गत नौ वर्षीय बच्चे की हुई हत्या। मदीना मस्जिद में गया था नमाज पढ़ने और कुरान हाफिज की कर रहा था पढ़ाई। सात एक दो हजार इक्कीस वहां से लौट कर नहीं आया। परिवार वालों ने काफी तलाश करने के बाद पुलिस में की शिकायत। काफी तलाश करने के बाद मदीना मस्जिद की छत पर मलबे में दबी हुई मिली बच्चे का शव। बच्चे के शव को आठ एक दो हजार इक्कीस पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए जी टी वी मोर्चरी में भिजवाया। आज दिनांक नौ एक दो हजार इक्कीस को पोस्टमार्टम के बाद बच्चे के शव को परिजनों के हवाले किया। थाना खजूरी की पुलिस केस की कर रही है जांच। धार्मिक स्थलों पर भी बच्चे नहीं हैं सुरक्षित। देखने वाली बात अब रहेगी पुलिस इस केस को कितनी जल्दी तफ्तीश करके मृतक फरहान के दोषियों को सजा दिलाएगी।
अभी हम मौजूद हैं खज, थाना खजूरी खास के अंतर्गत, जहां पे एक मस्जिद मदीना मस्जिद में जो एक बच्चे का लाश मिली है। वो बच्चे की उम्र लगभग नौ साल बताई जा रही है, जिसमें बच्चे के पेरेंट्स से आइए बात करने की कोशिश करते हैं। मैं अभी मौजूद हूँ बच्चे के दादाजी के साथ। फरहान जो बच्चा है जिसका मर्डर के बारे में सुना गया है, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से बच्चा आपका गायब हुआ था?
जी। वो साहब जुम्मेरात के दिन असर के टाइम मस्जिद नमाज पढ़ने गया।
जी जी।
वहाँ जुम्मेरात के रोज़ चंदा बंदा भी होता है और वो तकरीर वकरीर करता था बच्चा, तालीम इल्म था। उसने मगरिब की नमाज़ वहाँ पढ़ी। लड़के का बाप भी मस्जिद में था। उसने कहा बेटे अब नमाज़ हो गई, घर नहीं चलोगे? उसने कहा कि साहब अपने वालिद से,
ये बात कै दिन पहले की है?
ये परसों की जुम्मेरात के दिन की, आज शनिवार है।
जी।
तो उसने कहा अब्बू मैं आ रहा हूँ, ऐसा मस्जिद में कुछ झाड़ू वाड़ू सफाई वफाई करनी है, कल जुमा है, मैं आ जाऊँगा।
जी।
वो कह के घर चले आए। उसके बाद ये पता चला ईसा के नमाज में कि भाई आपका लड़का मस्जिद में नहीं आया, अभी नमाज में नहीं था आज। उसके बाद जब सुना तो साहब हमने भाग दौड़ करनी शुरू कर दी, छानबीन।
ये किसने कहा कि लड़का मस्जिद में नहीं आया?
वहाँ के जो तालीम मतलब मदरस थे, इमाम साहब, उन्होंने फ़ोन किया कि भाई लड़का आपका नहीं आया आज।
क्या ऐसी कोई आपके इसमें ये कोई रूल्स है कि बच्चा अगर मदरसे नहीं पहुंचता है तो क्या उसके पेरेंट्स को फ़ोन करके इत्तला दी जाती है?
हाँ, इसलिए कि वो हिफ्ज़ कर रहा था।
अच्छा,
हाँ, इसलिए उसको एक तरह दी जाती है।
दी जाती है क्योंकि उसमें टाइम ज़्यादा लगता।
हाँ, टाइम ज़्यादा लगता है।
तो मस्जिद से खबर आई कि आपका बच्चा मस्जिद में नहीं है।
नहीं आया।
जी।
अब साहब देखभाल करी, वहाँ लड़के और जो कर रहे थे, पढ़ रहे थे, उनसे मालूम किया गया कि भाई फरहान है कहाँ।
जी।
तो वो लड़के बोले कि हमारे साथ गया था महमूद मोमोज खाने रोड पे, और वो हम इधर चले आए, वो अपने घर चला गया। ये ग्यारह नंबर गली है, सी सी कैमरे लगा हुए हैं।
जी।
जब वो देखा गया, उन कैमरों को खंगाला गया तो उसमें कोई भी उसकी फ़ोटो नहीं थी।
मोमोज खाने के बाद से उसके बाद से बच्चे का कोई पता नहीं चला, वहां से बच्चा गायब है।
वो असल में मोमोज खाने गए ही नहीं, ये वो झूठ बोला गया,
मोमोज खाने नहीं पहुंचा है।
लड़कों ने झूठ बोला।
लड़कों ने झूठ बोला, वो मस्जिद ही में था।
ऐसा झूठ उन बच्चों ने क्यों बोला है, कोई कारण?
ये ये कारण तो साहब उन्हीं को पता होगा, हमें तो इल्म है नहीं कि क्या कारण, क्यों झूठ बोला, किसने बुलवाया।
जी। जैसे आपको पता चला कि बच्चे की जो लाश है वो मदरसे के ऊपर उसमें।
नहीं नहीं, अभी पता नहीं चला क्या लाश उसके ऊपर है।
जी।
अभी तो हम देखभाल कर रहे हैं कि हमारा बच्चा गया कहाँ।
दो दिन आपने छानबीन करनी शुरू की, पुलिस में इत्तला की थी?
जी हाँ, वो हाँ जी, कंप्लेंट की।
जी।
जब उसको छत पे मतलब ये हुआ कि भाई बच्चा कैमरे में आ ही नहीं रहा किसी सी सी कैमरे में, तो बच्चा जहाँ है वहीं है,
जी। जी।
उसे वहीं देखा जाए,
मतलब मदरसे में था तो वहीं है, उसके बाद वो बाहर नहीं निकला, कहीं किसी कैमरे में कैच नहीं हुआ।
वहीं देखो ना, कैद नहीं हुआ। तो उसको वहाँ देखा गया।
जी।
जब देखा तो बड़ी छानबीन करी, लेकिन दिमाग में वहाँ उठाया,
हाँ, पुलिस वालों ने उठाया है।
उठाया किसको?
दो इमाम साहब हैं, दो बच्चे हैं, जो वो ये कह रहे थे कि वो मेरे साथ मोमोज खाने गया है।
अच्छा,
उन्हें उठाया है
उनसे ये पूछ रहे थे कि अगर आपके साथ मोमोज खाने वो मस्जिद से निकला है तो वो आखिर आपके साथ कैम सी सी टी वी कैमरों में कहाँ गया?
तो वो
उसे ज़मीन निकल गई या आसमान खा गया?
बच्चे दोनों कस्टडी में अभी?
बच्चे दोनों ही कस्टडी में हैं, लेकिन बच्चे फुल, उनके चेहरे पर ना कोई उदासी है ना शिकन है, वो बिल्कुल बिंदास जवाब दे रहे हैं पुलिस वालों को। और पुलिस वाले ये पूछ रहे हैं कि अगर आपके साथ मोमोज खाने गया था तो सी सी टी वी कैमरों में आप दोनों नज़र आ रहे हो, तो वो तीसरा कहाँ गया? तो उन्होंने पुलिस वालों को ये जवाब दिया है कि हमें क्या पता, क्या पता सी सी टी वी कैमरे ने उनका फ़ोटो कैप्चर ही ना करा हो। जी, मैं बच्चे का चाचा हूँ।
ऐसे कैसे हो सकता है, जब दो बच्चे आ रहे हैं तो तीसरे बच्चे का फोटो कैसे कैप्चर नहीं होगा?
तो मैडम वो कहीं ना कहीं झूठ बोल रहे हैं, लेकिन हम ये नहीं कह सकते फुली तौर पर कि वो झूठ क्यों बोल रहे हैं। कोई उनसे बुलवा रहा है या वो अपनी मर्ज़ी से बोल रहे हैं। अगर वो बता रहे हैं कि मोमोज़ खाने गया था तो हमने मोमोज़ वाले से भी मालूम करा, वो भी मना कर रहा है कि मेरे पास कोई नहीं आया मोमोज़ खाने के लिए।
बच्चे की ऐसा लगता हो कोई दुश्मनी हो मस्जिद में?
सर बच्चा इतना सीधा था कि मेरे को नहीं लगता कि इस गली में या आसपास के एरिया में इतना सीधा कोई बच्चा होगा।
दस साल के बच्चे से किसी की कोई दुश्मनी नहीं होगी और दस साल के बच्चे से तो छोड़ो, उसके वालिद से किसी की कोई दुश्मनी भी नहीं है।
कहीं कोई ऐसा केस जो उस बच्चे ने देखा है, शायद उसको इसी तरह उसको वो हटा दिया गया कि ये किसी से बाहर ना कह सके, किसी तरह का कोई शक?
मैडम इसके बारे में तो हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन बच्चे की किसी से कोई फुली तौर पर दुश्मनी नहीं थी। उसका काम था कि यहाँ घर से निकलेगा, मस्जिद जाएगा, मस्जिद में कुरान शरीफ जो हिफ्ज़ होता है, जैसे रिमेम्बरिंग करना बोलते हैं, वो करेगा और अपना वापसी घर आएगा। घर आने के बाद फिर वो जो है स्कूल का काम करेगा। हिंदी और उर्दू बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना जानता था वो, थर्ड स्टैंडर्ड में था मैडम वो।
कौन सी क्लास में पढ़ता था?
जी।
खेलने का टाइम बहुत कम था बच्चे पे।
खेलने के टाइम उसको ना की बराबर दिया जाता था, दिया जाता था बड़ी ना की बराबर। उसको ज़्यादा टाइम स्पेंड जो करता था वो अपना पढ़ाई पे ही करता था।
कितने भाई बहन हैं ये लोग?
मैडम ये चार भाई बहन हैं, ये सेकंड नंबर का था जी, इनसे छोटी एक बहन है इनकी।
बच्चा कौन से?